हेलो बच्चों, क्या हाल है? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है योगेश वर्मा। आप सभी का Ysr Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। सो, जैसा कि बच्चों हम हमारी स्पेशल सीरीज Trigonometry Basics पे हैं, जिसका थर्ड वीडियो ये आपके पास आने वाला है, आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो बेसिकली बच्चों फर्स्ट और सेकंड वीडियो में हमने कुछ बेसिक्स देख लिए हैं, थर्ड और फोर्थ में ऑलमोस्ट हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो थोड़ा सा मैं पहले रिकैप करते हुए चलता हूं, और आप अगर डायरेक्ट इस वीडियो पे हैं तो पहले पिछले दो जरूर देख लें। सो कंटिन्यू करते हैं अपन बच्चों। सो, पहला वीडियो हमारा था जहां पे हमने एकदम एंगल से स्टार्ट की कहानी को, angles, then we have seen triangle, after that triangle के बाद हमने ट्रिगो स्टार्ट की बच्चों यहाँ से, और ट्रिगो को स्टार्ट करते हुए हमने रेसिप्रोकल फॉर्मूले, आइडेंटिटीज देखे, आइडेंटिटीज प्रूफ किए हमारे फर्स्ट लेक्चर में। And then on second we have one compound, I think sorry allied we have seen, table हमने बनाया, इस पूरे टेबल को कंप्लीट किया था। 105 मैंने आपको होमवर्क दिया था, आई होप आप सबने किया भी होगा, कंप्लीट कर लिया होगा। Then reduction, allied formula, allied angle, जिसके थ्रू हमने हमारे टेबल को कंप्लीट किया है। 90 minus theta, 90 plus theta, you can see change, no change, after school to college, ये सब याद रखना है, यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बच्चों। And then we have seen change या नो चेंज, देन चेंज होगा तो क्या होगा, चेंज किस में होगा, नहीं हो रहा है तो क्या होगा, किस में होगा। एंड देन वो सारे 48 फॉर्मूले हमने क्रिएट किए, बनाए, और आफ्टर दैट 48 फॉर्मूले we have on compound angle हमने स्टार्ट कर दिया था बच्चों। इफ दो एंगल ऐड हो रहे हैं, सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं तो क्या होगा। तो बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, बिकॉज आने वाली कहानी जितनी भी है आगे की वो सब इन्हीं पे बेस्ड है। तो पहला है sine A plus B which is sine A cos B plus cos A sine B, then we having sine A minus B which is sine A cos B minus, plus और माइनस का फर्क होता है दोनों में बच्चों। सेम कॉस में हम बात करें तो cos A plus B is cos A cos B minus sine A sine B, similarly cos A minus B turns out to be plus हो जाता है बच्चों, यहाँ पे ये पॉजिटिव होगा। Tan A plus B is tan A plus tan B upon one minus tan A tan B and similarly tan A minus B. ये छह के छह कंपाउंड एंगल हमने देखे थे बच्चों। आज हम इनका ही यूज करके नए फॉर्मूले बनाएंगे। देन अब धीरे धीरे जो भी आगे की कहानी है ना बच्चों, वो सारी इन्हीं फॉर्मूलों पे बेस्ड है। तो भाई जितनी जितने फॉर्मूले अब तक मैंने पढ़ाए वो आपको आने ही चाहिए, कोई ऑप्शन नहीं है उसमें। नहीं आते हैं तो you will face problem full maths में, पूरी मैथमेटिक्स में ट्रबल होगा आपको। मैथ्स वन बोलो आप, मैथ्स टू बोलो, सो भाई ये आना कंपलसरी है आपको सब कुछ। सो, इस पे बेस्ड हमने बच्चों जो angles बचे थे वो कंप्लीट किए थे, टेन फिफ्टीन, टेन सेवेंटी फाइव सब कुछ हम देख चुके हैं। एंड आज हम कहानी को आगे बढ़ाने वाले हैं बच्चों। पहले तो हम इन्हीं की प्रॉपर्टीज देखेंगे बच्चा लोग, और फिर कहानी को जो है आगे लेके चलेंगे। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो आपको मैं रिकॉल ही करना चाहता था, इसलिए मैंने पूरी की पूरी स्लाइड्स आपको दिखा दी। हमने बच्चों जो कंपाउंड में फॉर्मूले पढ़े आज हम उनकी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, कंपाउंड angles की प्रॉपर्टीज। और बहुत खास प्रॉपर्टी है बच्चों, चार प्रॉपर्टीज मैं यहाँ पे दूंगा। कुछ ऐसे सवाल हैं धरती पे ट्रिगो के जो इन प्रॉपर्टीज के बिना नहीं हो सकते, और या तो होंगे तो फिर उसके इतने लेंदी प्रोसेस होंगे कि आप पागल हो जाएंगे। सो बेटर है ये प्रॉपर्टीज आप जरूर सीख लें, मतलब 200% सीख लें, इसमें कोई बट नहीं है। चार प्रॉपर्टी मैं सिखाऊंगा आपको। इससे पहले आप एक बार ना टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला जरूर देख लें बच्चों।
Tan A plus B, which is tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. बस इसको याद रखें, मैं प्रॉपर्टीज पे आता हूं, फिर हम Sine की भी बात करने वाले हैं आज, ठीक है। तो बच्चों tan A plus B मैंने आपको सिखा रखा है। इफ मैं बोलूं बच्चों कि tan forty pi by four, pi by four यानी कि बच्चों फोर्टी फाइव होता है, पहले वीडियो में मैंने बता दिया है। अगर मैं आपको बोलता हूं tan pi by four plus theta कितना होगा, तो देखो दिमाग लगाओ भाई, आपने ये पढ़ रखा है सर ये मेरे लिए ए है, ये मेरे लिए बी है, तो अगर मैं यहाँ पे tan A plus B लगा दूं तो बच्चों ये हो जाएगा tan A यानी कि tan pi by four plus tan B, tan B यानी कि थीटा अपॉन में हो जाएगा बच्चों one minus tan A tan B यानी कि tan pi by four into tan theta. So ultimately भैया मेरे को पता है टेन फोर्टी फाइव वन होता है, तो ये हो गया बच्चों one plus tan theta upon one minus, अब देखो ये वन होगा tan forty five and one into ten ten हो जाएगा। सो भैया क्या मिल गया हमको, मिल गया sir tan pi by four plus theta as one plus tan theta upon one minus tan theta. Most important. अच्छा ये यूज कैसे होता है ना, पहले मैं ये बता दूं, ये तो फ्यूचर में यूज होगा डेरिवेटिव वगैरह में, पर ये यूज कैसे होता है, ये यूज होता है हमेशा रिवर्स, यानी कि बच्चों ये दिया होगा आपको, ये ये दे रखा होगा one plus tan upon one minus tan, और आपको इसकी जरूरत होगी, ये यूज करना होगा। तो ऑलवेज रिमेंबर भाई पहले कि सर गिवन ये होगा और यूज ये करना होगा, पर दोनों याद होने चाहिए हमको कि भाई one plus tan plus tan pi by four plus theta is one plus tan upon one minus tan. Similarly अगर मैं माइनस की बात कर दूं बच्चों, tan pi by four minus theta, so if I talk about tan pi by four minus theta, तो बच्चों ये माइनस ऊपर हो जाएगा और नीचे प्लस, that's it, बाकी कोई फर्क नहीं आएगा फॉर्मूले में। इतना सा ही डिफरेंस है कि बच्चों प्लस में प्लस ऊपर माइनस नीचे, माइनस में माइनस ऊपर प्लस नीचे, बस इतना सा डिफरेंस है, इतना कर लो काम हो जाएगा। और दोनों याद होने चाहिए भाई, दोनों एकदम कंपलसरी याद चाहिए मेरे को कि tan pi by four plus theta, tan forty five दिखा, पाई बाय फोर दिखा, one plus ten upon one minus ten, कहीं भी one plus ten upon one minus ten दिखा, we can directly write tan pi by four plus theta. Maximum time बच्चों रिवर्स यूज होगा, याद रखना, रिवर्स का खेल ज्यादा है, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा शिफ्ट करते हैं हम यहाँ पे और हम आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गई दो प्रॉपर्टी बच्चों। अब अगर मैं थर्ड प्रॉपर्टी की बात करूं आपसे, तो भैया बहुत ही गजब की प्रॉपर्टी है और इसके साथ साथ ना एक गजब का सवाल लगा हुआ है। अगर आपको सवाल करना है तो प्रॉपर्टी आनी ही चाहिए। बोलती क्या है प्रॉपर्टी, मान लो बच्चों कि हमारे पास दो एंगल है ए और बी, और दोनों का सम ना 90 डिग्री दे रखा है, यानी कि सपोज वो राइट एंगल ट्रायंगल की बात कर रहा है, बहुत सिंपल भाषा में बोल दूं, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। देखो बच्चों अगर धरती पे कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल है तो मैं जानता हूं कि एक एंगल इसका 90 होगा, तो बचे दोनों सम, ये दो है, सपोज इसका नाम ए है इसका नाम बी है, तो इन दोनों का सम हमेशा 90 ही होता है, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो इन दोनों का सम तो 90 होगा सर, उसमें कोई दो राय है ही नहीं। अगर मान लो कि भाई टेन दो सम एंगल है उनका सम पाई बाय फोर है, तो ऑलवेज रिमेंबर बच्चों कि tan A into tan B one होता है।
बस बहुत काम की बात है बच्चों ये, बहुत ज्यादा। पर ये केवल तब होता है जब दोनों सम, दोनों का सम 90 हो। अगर दो एंगल जुड़ने पे 90 बन रहा है तो ये प्रॉपर्टी काम करेगी, अदरवाइज नहीं करेगी। पहली बात सर ये प्रॉपर्टी आई कैसे, ये याद होना चाहिए भाई, एकदम फिट खोपड़ी में तो ही सवाल निपटेगा। सीटी के सवाल भाई बने, सीटी में सवाल बना हुआ है इस पे, तो एकदम बाय हार्ट होना चाहिए कि अगर मान लो दो दो एंगल का सम पाई बाय टू है तो tan A into tan B one होगा। अब कैसे कैसे पहले तो प्रूफ देखते हैं सर इसका प्रूफ क्या, और फिर किस सवाल में ये यूज हुआ है ना जरा वो भी समझते हैं। देखो मान लो पहले तो इसका प्रूफ देख लें हम भाई कि ए प्लस बी अगर मान लीजिए मैंने बोल दिया बच्चों पाई बाय टू है, तो भाई tan A into tan B sir बोल रहे हैं वन होता है, तो एक काम करो इसमें टेन अप्लाई कर दो। जैसे ही मैंने टेन अप्लाई किया ना बच्चों, ये हो जाएगा, ओहो ये हो जाएगा tan A plus B is equal to tan pi by two, tan pi by two. और टेन ए प्लस बी होता है बच्चों tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, ये हो गया one minus tan A tan B which is equal to tan pi by two which is infinity. देखो tan pi by two tan ninety infinite होता है, लेकिन इन्फिनाइट का एक और चेहरा है। देखो मैं अपन इन्फिनाइट बोलते कब है बच्चों, मान लो कभी वन डिनोमिनेटर में जीरो आ गया तो उसको बोलते हैं इन्फिनिटी। तो भाई वन बाय जीरो अगर इन्फिनिटी होता है तो infinity can be written as one by zero. तो मैं टेन नाइनटी को बिंदास लिख सकता हूं बच्चों वन बाय जीरो। और जिस दिन मैंने वन बाय जीरो लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, ये जीरो इधर आएगा सबको मार देगा, सब जीरो बना देगा, is equal to one minus tan A tan B. तो बच्चों टेन ए टेन बी इधर जिस दिन उठ के आया ना तो टेन ए टेन बी की वैल्यू वन हो गई। क्या हो गई बच्चों, वन। तो भैया अगर A plus B pi by two है तो tan A tan B one होगा। और इस पे ना एक बड़ा बेजोड़ सा क्वेश्चन आ रखा हुआ है, और वो बेजोड़ सा क्वेश्चन क्या है कि भैया tan one into tan two, ये डिग्री है खोपड़ी में, ठीक है, आई नहीं बना देना उसको, tan one degree tan two degree into tan three degree से लेके sir ji tan one eighty nine degree, tan eighty nine degree, इसका आंसर क्या। अब आपकी खोपड़ी में या तो सारी वैल्यूज आती हो, वन आता हो, टू आता हो, थ्री आता हो, एटी नाइन तक सब आता हो, पहली बात, और या तो आपको स्ट्राइक कर जाए सर खाली पहले और लास्ट को देख लो। देखो बच्चों लास्ट अगर एटी नाइन है, सोचो अगर लास्ट एटी नाइन है तो उसके पहले कौन होगा, जरा समझते हैं भैया। ये अगर टेन एटी नाइन है तो कॉमन सेंस से सर उसके पहले टेन एटी एट होगा, उसके पहले टेन एटी सेवन होगा, उसके पहले टेन एटी सिक्स होगा, और कहानी ऐसे चलेगी। ये क्वेश्चन मार्क। तो अगर मैं ऑब्जर्व करूं बच्चों वन से लेके एटी नाइन, then to से लेके एटी एट, then three से लेके एटी सेवन, अगर मैं इन सारों को साथ में ले आऊं ना तो मेरी खोपड़ी में एक बात क्लिक हो जाएगी कि सर जिस दिन टेन वन आ जाएगा टेन एटी नाइन के साथ। तो यहाँ पे मैं ऑब्जर्व करूंगा कि मेरे दोनों एंगल का सम 90 डिग्री बन रहा है। अच्छे से देखना, ये मेरा एंगल है, ये मेरा एंगल बी, और दोनों का सम 90 है। सेम केस हो रहा है सर, अगर मैंने टेन टू और टेन एटी एट को ले लिया तो सर इसके भी एंगल का सम 90 डिग्री, मतलब सर दोनों एंगल जुड़ने पे 90 बनाएंगे। सेम केस है बच्चों, अगर मैंने टेन थ्री ले लिया विथ टेन एटी सेवन, और ये कहानी ना चलती जाएगी चलती जाएगी जब तक एकदम मिडल पे ना आ जाए हम, और एकदम मिडल पे ना 45 बैठा होगा। देखो 45 के इस तरफ और 45 के इस तरफ, 44 46 90 होगा। 45 इकलौता बेचारा बच गया बीच में, क्योंकि सर यहाँ से 89 टर्म है, 89 टर्म में 88 जोड़ियां बन जाएंगी। ये देखो जोड़ी बन रही है, तो ऐसी 88 जोड़ीज बनेंगी बच्चों, 88 पेयर, नॉट 88 पेयर, 88 कैसे बनेगी भाई, 89 टर्म है, 88 टर्म है तो उसके आधे बनेंगे, 44 पेयर बनेंगे बच्चों, 44 जोड़ियां बनेंगी यहाँ पे। और पेयर बनने के बाद ना, पेयर बनने के बाद एक इकलौता बच गया बीच में सर 1045। अब अगर आप खोपड़ी चलाए ना सर, ये जितनी जोड़ियां हैं सबके सम 90 हो रहे हैं, तो इसका मतलब है सर सबकी वैल्यूज 1 होगी, सबकी वैल्यूज 1 हो जाएंगी, पूरे 44 की 44 सबकी वैल्यूज बच्चों 1 होनी है, 44 टाइम होंगे ये। ये पहली बात। अब दूसरी बात, जो 1045 बीच में बच गया सर उसकी भी वैल्यू 1 ही होती है, तो ये भी हो गया 1। सर सबके बीच में मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, 1 को चाहे जितनी बार मल्टीप्लाई करो your output would be 1, कहानी खत्म। सो सर इसके पूरे की वैल्यू 1 है। क्या है बच्चों, 1। ये आपका आंसर है। आया हुआ सवाल है भाई एग्जाम में, हल्का है, कुछ दम नहीं है, बस एक ही दम है कि आपको ये प्रॉपर्टी आती है कि नहीं। तो भाई बहुत काम की प्रॉपर्टी है, रट्टा ही होनी चाहिए, दूसरा ऑप्शन नहीं। और प्रूफ भी मैंने बता दिया कैसे हो रहा है। ठीक है भाई, एक दो तीन, तीन खास प्रॉपर्टी हो गई, और एक चौथी फोर्थ प्रॉपर्टी बच्चा लोग, प्रॉपर्टी नंबर 4 की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो प्रॉपर्टी नंबर 4 हमारा बोलता है कि अगर मान लो दोनों एंगल का सम 90 नहीं 45 बन जाए, यानी कि पाई बाय 4, तो याद रखना बच्चों 1 plus tan A into one plus tan B की वैल्यू हो जाती है 2। ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी है और ये भी याद होनी चाहिए नंबर 4। तो बच्चों ये चारों प्रॉपर्टी जो है ना भाई आपको बाय हार्ट चाहिए, और इन पे बनते हैं सवाल, फंसते हैं वहां पे। आपको अगर क्लिक नहीं हुआ ना तो खत्म, वो सवाल छोड़ देना, वो हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि सीईटी एग्जाम मतलब एक मिनट के अंदर एक सवाल, और वो एक मिनट के अंदर एक सवाल मतलब इंस्टेंट क्लिक होना चाहिए, नहीं क्लिक हुआ खत्म, आगे बढ़ना ही है, दूसरा ऑप्शन नहीं है, रुक नहीं सकते ज्यादा देर। तो अपनी कहानी भी वैसी होती है कि इंस्टेंट आंसर आना ही चाहिए, नहीं आया तो बस खेल खत्म।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं भाई अब मैं। तो ये हो गई कहानी बच्चों हमारी कंपाउंड की पूरी खत्म यहाँ पे। अच्छा एक पॉइंट मिस हो गया अपना, मिस क्या मतलब हमने अभी तक देखा नहीं, that is negative angle. बच्चों जब हमने अलाइड देखा था 90 minus theta, 90 plus theta, normal angle देखा, तो नेगेटिव कहाँ चला गया सर? नेगेटिव के बारे में तो कोई डिस्कशन ही नहीं हुआ। देखो मैं एक लाइन में आपको आंसर बताऊंगा, आपको एक लाइन में ही याद रखना है जैसे मैं बताऊंगा, बड़ी सिंपल भाषा में। देखिए मान लीजिए धरती पे कभी थीटा माइनस थीटा बन गया, आपकी जिंदगी में एक सवाल आ गया और उसमें अंदर माइनस बैठ रखा है, किसी के अंदर बैठा हो तो किसी के अंदर का मतलब बच्चों Sine के अंदर भी बैठ सकता है, वो कॉस के अंदर भी बैठा हो सकता है, टेन के अंदर हो सकता है, किसी के अंदर कोई एंगल हो, रिस्पेक्ट अंदर फ्रेम ऑफ एंगल कुछ हो, 180, 270, 360, 269, 289, 215 कुछ हो, कोई फर्क नहीं, खाली एक लाइन याद रखनी है मेरी, एक बात याद रखनी है, sine cos tan cot and बच्चा लोग सेक कोसेक कोई भी हो जाए। देखो एक बात याद रखनी है, वो क्या याद रखनी है बच्चों, कि इन छह में से ना दो ऐसे हैं जो माइनस को डाइजेस्ट कर जाते हैं, ऐसे ही याद करना है जैसे मैं बता रहा हूं, दो ऐसे हैं जो माइनस को डाइजेस्ट कर जाएंगे और वो दो है कॉस और सेक। ये देखो यानी कि सर खा गए दोनों माइनस, राक्षस हैं पूरे, निकल गए माइनस को, और बाकी सारे उल्टी कर देते हैं, हड्डी अटक गई निकल आई बाहर। तो सर जी ये क्या करेगा, उल्टी कर देगा तो माइनस बाहर फेंक देगा। सिमिलरली टेन भी उल्टी करेगा, कॉट आपका उल्टी कर देगा और कोसेक भी। That's it, याद हो गया नेगेटिव एंगल। और ऐसे ही याद रखना है, ओरिजिनल बाहर में गया, दो डाइजेस्ट करेंगे सारे उल्टी करेंगे। डाइजेस्ट करने वाले दो कौन कौन से हैं, कॉस और सेक, उल्टी करने वाले बाकी सारे, Sine उल्टी करेगा, कॉस कोसेक करेगा, टेन कॉट, चारों उल्टी कर देंगे। तो उसके केस में माइनस बाहर, दो के केस में माइनस डाइजेस्ट हो गया, गायब हो गया। बस इतना याद रखना है आपको। ये है हमारे नेगेटिव एंगल, कहीं फंस जाए बस यूज कर लो, खत्म हो जाएगा। वैसे तो बच्चों इनको, इन दो फंक्शंस को अगर मैं आपको बताऊं, ये जो डाइजेस्ट कर जा रहे हैं इनको इवन फंक्शन बोलते हैं, they both are even function. और जितने बचे हैं ना बाकी सारे, जो सारे बच गए हैं बच्चों, वो सारे ऑड फंक्शन है, यानी कि sine, tan, cot and cosec, ये सारे बच्चों ऑड फंक्शन है। कैसे फंक्शन है? ऑड, यानी कि ऑड। देखिए इवन एंड ऑड फंक्शन होते ही क्या है, इवन फंक्शन यानी कि आप माइनस रखो और प्लस बन जाए, ऑड फंक्शन यानी कि आप माइनस रखो और माइनस बाहर आ जाए। तो इनके केस में क्या हो रहा है, माइनस बाहर आ जा रहा है तो they are odd, और जिसके केस में माइनस गायब हो गया they are even. तो बस हमको इतना सा याद रखना है कि कौन इवन है कौन ऑड, मतलब कौन इवन ऑड गया बाहर में, ये फंक्शन का पार्ट है। ट्रिगो के लिए कौन उल्टी करता है और कौन डाइजेस्ट करता है, तो दो डाइजेस्ट करते हैं बाकी उल्टी करते हैं, याद रखने का है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट, तो भैया यहाँ तक हो गई एकदम अच्छी अच्छी बातें। हमने कंपाउंड एंगल हमारा खत्म कर लिया, पूरा कंपाउंड, उसकी चार प्रॉपर्टी चारों डिस्कस कर ली, पर चारों टेन की थी। अब धीरे धीरे ना बात बढ़ेगी, Sine और कॉस पे भी आएगी कि भाई देखो क्या होता था ना, मैं आपको बताऊं, आजकल तो फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब वाला जमाना है, पहले नहीं होता था। पहले क्या फुर्सत के लम्हे आदमी फुकट है, काम धंधा कुछ है नहीं, तो करे तो करे क्या। तो भाई मैथमेटिशियन ने दिमाग लगाया, Sine और कॉस घूम रहे थे, दोनों को पकड़ के दोनों में उंगली कर दी, और उंगली करते कुछ नए फॉर्मूले क्रिएट हो गए अपने सामने। अच्छा, ये नए फॉर्मूले बड़े ही खतरनाक हैं याद करने के लिए, याद रखने के लिए, जो कि जल्दी याद रहते नहीं है। और मैं आपको एक बात बताऊं, ट्रिगो में चीजों को याद रखना मतलब बहुत ज्यादा सवाल करना, नंबर ऑफ सवाल, डेढ़ सौ सवाल कर लो, नंबर सारे ट्रिगो के फॉर्मूले याद हो जाएंगे, अपने आप याद हो जाते हैं। डेढ़ सौ सवाल बहुत होते हैं, खाली आप डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ट्रिगो याद हो जाएगी अपने आप, सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे। पर एक समय के बाद सारे भूल भी जाएंगे, तो वो समय के बाद भूले ना, इसलिए उसको कुछ आ, कुछ तो भी ऐसे नाम दे के याद रखो जो आपको हमेशा हिट होते रहे, आप, आप, आपको इंस्टेंट क्लिक हो जाए। जैसे अब मैं आगे जो बढ़ाने जा रहा हूं बच्चों आज, बेसिकली उसको ओरिजिनली बोलते हैं C N D formula. C N D यानी कि मान लीजिए कभी, देखिए हम दो टाइप से आगे वाले फॉर्मूले पढ़ने वाले हैं। कहीं आपको सम एंड डिफरेंस से प्रोडक्ट की नीड है, वो प्रोडक्ट से सम एंड डिफरेंस की नीड है वो, तो ये कैसे कह रहे हैं, टोटल आठ फॉर्मूले हैं जिनको मैं एक, एक लाइन में, चार, एक नहीं चार लाइन में याद कराऊंगा। सासू चोर से आपको इस फॉर्मूले को यही नाम देना है, सासू चोर, और ये आपको दो सौ टका जीवन भर याद रहेगा। आज पढ़ लीजिए, दो सौ परसेंट आपको पूरी जिंदगी याद रहने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करता हूं कहानी। पहले तो मैं इनका इन्वेंशन, ये फॉर्मूले बने कैसे, वहां से स्टार्ट करूंगा, और लास्ट में मैं आपको खाली चार लाइनें याद करा दूंगा और आठों फॉर्मूले क्लियर करवा दूंगा। लेकिन ये कि इस पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जब आप करोगे तभी ये मतलब परफेक्टली आपके ब्रेन में फिट होंगी, अदरवाइज वो खाली चार लाइनें याद रहेंगी पर उसका इंप्लीमेंटेशन आपको नहीं आएगा, वो जब तक नंबर ऑफ सवाल नहीं होंगे। यहाँ पे मैं केवल बेसिक सिखा रहा हूँ, इसलिए मैं केवल फॉर्मूले बनाते चलूंगा, मैं सवाल नहीं कराऊंगा। सवाल मैं कराऊंगा जब मैं ट्रिगो सीईटी में पढ़ाऊंगा। इलेवेंथ का trigonometry ये चैप्टर सीईटी में है, तो मैं अलग से लूंगा लास्ट में इसको, तो वहां पे मैं पढ़ा दूंगा सारा कुछ, ठीक है। सो चलिए मैं वही बच्चों नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं। तो next is C and D formula बच्चों। Basically C and D that's not componendo and dividendo, ये सी एंड डी के टर्म में दिखता है इसलिए सी एंड डी नाम दे रहा हूं मैं। Basically it's it's sum and difference से प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट से सम एंड डिफरेंस, वो नाम देंगे तो ज्यादा अच्छा है। So we won't give C and D, सीधे हम सासू चोरी बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, उससे उससे पहले ना, स्टार्ट करने से पहले हम जरा पीछे चलते हैं बच्चों। आपको अगर कंपाउंड एंगल याद हो Sine ए प्लस बी, तो वो होता है sine A into cos B plus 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 cos A into sine B. Similarly अगर बच्चों मैंने माइनस की बात की, that is cos A minus B, तो वो होता है मेरा कॉस ए माइनस बी नहीं, sine A minus B. Sine की बात चल रही है तो पहले Sine की बात कंप्लीट करते हैं। Sine ए माइनस बी तो बच्चों वो होता है sine A cos B minus cos A sine B. देखो मैंने अभी बताया भाई ये दो फॉर्मूले रखे थे, फुर्सत के लम्हे थे, काम धंधा तो था नहीं लोगों को, तो बना दिया भाई, बना क्या दिया, इन दोनों को ऐड कर दिया। ऐसा हुआ कि एक काम करते हैं, बेटे बेटे ऐड कर लेते हैं, ऐड कर दिया। तो जिस दिन मैंने दोनों को ऐड किया बच्चों ध्यान देना, जिस दिन अपन ने दोनों को ऐड किया क्या होगा देखना, ये दोनों ऐड हो जाएंगे। तो सर ये क्या हो गया, sine A plus B plus sine A minus B. और जिस दिन मैंने यहाँ पे ऐड किया ना बच्चों, देखो ये भी सारे ऐड होंगे, तो ये दोनों ऐड हो गए, सेम सेम है, sine A cos B same है सर, टू टाइम्स हो गया Sine ए कॉस बी। और ना भाई ये दोनों मर गए, अगर आप ध्यान दें तो दोनों मर गए, क्योंकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव और दोनों सेम है। और बस एक नया फॉर्मूला जनरेट हो गया हमारी जिंदगी में, हमारी जिंदगी को हरने के लिए। और आपको इसको पढ़ना पड़ेगा। और हुआ कैसे, बस इन दोनों को ऐड किया, बताया ना फुर्सत के लम्हे थे और कुछ कर दिया। लेकिन हुआ क्या ना, मान लीजिए कभी आपके जीवन में कोई सवाल प्रोडक्ट में फंसा है और आपको सम और डिफरेंस की जरूरत है, 200% यहां से आपका काम निकल जाएगा। ये देखो ये सारा कुछ प्लस माइनस में, और आपका काम इजी हो जाएगा। ये फायदा है इसका। अच्छा ये तो ऐड किया, आ, याद नहीं करना है, खाली समझो। अब तो ऐड किया था, मान लेते हैं सब्ट्रैक्ट कर दिया बच्चों, ऐड नहीं। अब फुर्सत में तो कुछ हो कर सकते हैं, ऐड करें चाहे सब्ट्रैक्ट करें चाहे मल्टीप्लाई कर दें, कल को हम मल्टीप्लाई भी करेंगे, जबकि बुक में नहीं है मल्टीप्लाई करना, पर मैं करवाऊंगा, ठीक है, सो that आपकी कहानी जीवन और आसान कर सकूं। यहाँ बच्चों माइनस, यहाँ माइनस और यहाँ पे प्लस हो जाएगा। आप समझ रहे होंगे माइनस माइनस साइन चेंज होता है। जरा इस लाइन को हटा लें, अब उड़ा दें इसको, कहाँ से उड़ेगा, उड़ गया। सो बच्चों मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो ये दोनों हो जाएगा बच्चों सेकेंड। ये देखो इसका आउटपुट क्या आएगा, sine A plus B minus sine A minus B is equal to, ये दोनों मर गए क्योंकि दोनों सर सेम सेम है माइनस में, और ये दोनों जुड़ गए, बाप रे कहाँ आ गए अपन, ये दोनों ऐड हो गए। So it turns out to be two cos A cos B. और एक फॉर्मूला और जनरेट कर दिया मैंने बच्चों आपके लिए, that is two cos A cos B is this. दो फॉर्मूले हो गए। देखो दो बातें की हमने, दो जन को ऐड सब्ट्रैक्ट किया, दो फॉर्मूले निकाल दिए। ऐसे ही सेम देखो भाई, अब फुर्सत के लम्हे केवल Sine के लिए थोड़ी होते हैं, जब दो इन्वेंशन आया तो और दो करेंगे। तो क्या बच्चों हमने दिमाग लगाया कि भाई कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी भी कर दें, तो कॉस ए प्लस बी क्या होता है, cos A cos B plus, अच्छा प्लस में माइनस होता है बच्चों, Sine ए Sine बी, और कॉस ए माइनस बी हमारा हो जाएगा cos A cos B minus में प्लस sine A sine B. और जिस दिन हमने बच्चों दोनों को ऐड किया, ये देखो ऐड कर दिया, तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, that is cos A plus B plus cos A minus B this side. जिस दिन ये दोनों ऐड होंगे बच्चों, तो ये तो दोनों सेम है, तो दोनों ऐड हो गए, that is cos A cos B, और ये दोनों सेम साइन है, अपोजिट है, सेम चीजें हैं, तो ये दोनों सब्ट्रैक्ट हो गई। ये तो ऐड की कहानी हो गई। मान लो बच्चों हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया चीजों को, ये तो ऐड कर दिया था, अब चलो सब्ट्रैक्ट करते हैं भाई। सब्ट्रैक्ट करते ही देखना क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस कर दिया, ये थर्ड फॉर्मूला बन चुका है मेरा, फोर्थ बन जाएगा बच्चों। जिस दिन मैंने माइनस किया, it turns out to be cos A plus B minus cos A minus cos, cos A minus B is equal to, subtract करते ही यहाँ माइनस और यहाँ माइनस, ये दोनों तो मर गया, और ये माइनस माइनस ऐड होके माइनस टू टाइम्स हो गया बच्चों, ध्यान देना। ये इकलौता है जिसके पास माइनस बी बैठा है, और क्यों बैठा है, क्योंकि माइनस माइनस बाई माइनस होता है। तो ये बन गया फॉर्मूला नंबर फोर। चार फॉर्मूले आ गए हमारे पास, और ये चार फॉर्मूले हैं बच्चों जहां हम प्रोडक्ट से चीजों को सम एंड डिफरेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। अब चारों याद होने चाहिए, पहली बात कि सर याद तो हाँ भाई याद होना चाहिए, कैसे आया क्या आया ये तो एग्जाम में काम नहीं आएगा, एग्जाम में फॉर्मूला आएगा सीधा आंसर आएगा, क्वेश्चन है सीधे आंसर देना है। तो अब चारों को ना भाई एक तरफ लिख लेते हैं, चलो एक साथ लिख लेते हैं चारों को। ये जो चार है ना बच्चों, मैं चारों को एक तरफ लिखता हूँ। देखो भाई फॉर्मूला है प्रोडक्ट से सम एंड डिफरेंस का सफर, प्रोडक्ट से कैसे सम एंड डिफरेंस में जाना है। तो बच्चों पहला फॉर्मूला जो था ना वो था हमारा two times sine into cos, जो कि होता है बच्चों sine A plus B plus sine A minus B. अब आपके दिमाग में आएगा सर आपको सब याद है क्या? नहीं, ट्रिक याद है। लेकिन सेकेंड हो जाएगा बच्चों two cos A sine B, जो कि होता है sine A plus B minus sine A. मैं चाहता तो सीधे आपको फॉर्मूले देता, ये लिख देता, पर भाई आपकी खोपड़ी में भी तो फिट होना चाहिए, कहां से आया। नंबर थ्री है बच्चों two cos A cos B, जो कि हो जाएगा cos A plus B plus cos A minus B. And बच्चों फोर्थ पे है माइनस टू टाइम, देखना यहाँ नेगेटिव है, इसको मैं दो तरीकों से लिख सकता हूँ लास्ट वाले को, देखना आप कैसे।
Sine A sine B which is equal to cos A plus B minus cos A minus B. या तो मैं इसको ऐसे लिखूं, या ना बच्चों मैं इसको थोड़ा चेंज कर सकता हूं कि भाई माइनस हटा दूं, टू sine A sine B को आई कैन राइट, यहाँ पे कॉस ए माइनस बी पहले आ गया और कॉस ए प्लस बी बाद में चला गया, ये कर सकते हैं। यानी कि सर इसको इधर इसको इधर, मतलब माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। इन शॉर्ट मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे मैंने क्या किया है बच्चों, माइनस से मल्टीप्लाई किया है, ठीक है, ये कर दिया है। पर ये नहीं, नहीं भाई अपन ऐसे ही याद रखेंगे, बस याद रखेंगे लास्ट वाले में माइनस टू, ताकि हमारा सीक्वेंस ना गड़बड़ हो, हमको चीजें याद हो जाए अच्छे से, ठीक है। तो ये चार फॉर्मूले हैं बच्चों जहां पे हमने देखा कि हम कैसे प्रोडक्ट से सम एंड डिफरेंस ला सकते हैं। ऐसे चार फॉर्मूले बनेंगे बच्चों जहां पे हम सम एंड डिफरेंस से प्रोडक्ट का सफर तय करेंगे। इसको मैं रफ कर रहा हूं और वाले को, ठीक है, आपका मन हो तो आप पॉज करके लिख लेना भाई। ये तो चार हो गए। अब मैं आपको उस सफर पे लेके चलूंगा बच्चों जहां पे हम सम एंड डिफरेंस से प्रोडक्ट में कैसे जाए। ये तो हो गया बच्चों प्रोडक्ट से sum and difference. Now will discuss sum and difference से प्रोडक्ट। सम एंड डिफरेंस से प्रोडक्ट कैसे लाया जाए। ये आठ फॉर्मूले हैं बच्चों, आठों महाचिंदी है। अभी भी शायद आपको नहीं समझाओ कि सर कैसे इसको इजीली याद करें, याद करना टफ है, तो सब, सब मिक्स होते जा रहा है खोपड़ी में। एक तो आपने अभी इतना सारा पढ़ाया था दो वीडियो में, फिर आगे पढ़ाते ही जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, सुनते रहना फिलहाल। अच्छा मान लो ना बच्चों, मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे देखो ये ए प्लस बी है, इसको ना छोटा कर लेते हैं, इतना बड़ा बड़ा याद करना कितना डिफिकल्ट है। तो मैंने बोला बच्चों एक काम करो, ए प्लस बी को आप सी ले लो और ए माइनस बी को डी ले लो, तो क्वेश्चन छोटा हो जाएगा। लेकिन सर अगर इधर रिप्लेस कर दिया, इधर तो ए और बी बैठा है, तो ए की भी वैल्यू चेंज हो जाएगी। देखो अगर मैंने इन दोनों को ऐड कर दिया बच्चों, तो ये बी मर गया और ये two A is equal to हो गया सी प्लस डी, तो ए की वैल्यू हो जाएगी बच्चों C plus D upon two, ये जहां भी ए है वहां आ जाएगा। और अगर मैं ऐसी इन दोनों को माइनस कर देता तो ये मरता और ये दोनों जुड़ता और बी की वैल्यू मिलती C minus D upon two. तो बच्चों ये दो वैल्यूज मिल जाती है हमको, दोनों वैल्यूज हमको मिल जाती, ठीक है, ए और बी। तो ए की वैल्यू क्या मिली C plus D upon two, B की वैल्यू क्या मिली C minus D upon two. अब बात आती है, मैं सारे रिप्लेस कर देता हूं, मिल गया A B, A plus B already पता है बच्चों क्या है हमको, लाइन हटा लो। चलो यहाँ देखो, आपको पता है ए प्लस बी सी है, ए माइनस बी डी है, ए इतना है बी इतना है, बस इतना रिप्लेस करके यहाँ देखना। अगर मैंने ए प्लस बी को सी लिखा तो बच्चों ये sine C plus sine D हो गया, this is sine C minus sine D and this one is cos C plus cos D and finally बच्चों ये हो गया मेरा cos C minus cos D. मैंने सीक्वेंस क्यों नहीं बदला मैं उसका रीजन भी बताऊंगा आपको। और यहाँ पे देखो ये हो जाएगा बच्चों टू sine इंटू कॉस, देखो ए की जगह पे कुछ तो भी आएगा, टू कॉस इंटू sine यहाँ पे आ गया बच्चों two cos into cos and here it is बच्चा लोग minus two sine into sine. अब अगर आप ऑब्जर्व करो सर ये, ये एक ही जगह क्या आ जाएगा बच्चों, c plus d by two, that is c plus d upon two सब में आ जाएगा। एंड बच्चों जहां पे b है that is c minus d upon two. ये हो गया मेरा कंप्लीट फॉर्मूला। प्रोडक्ट से sum and difference, sum and difference से देखो यहाँ पे सब कुछ प्रोडक्ट में है बच्चों, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में, तो मेरे को कभी भी जरूरत है प्रोडक्ट से सम, सम से प्रोडक्ट, बस इतना यूज करो क्वेश्चन का। अब सर याद कैसे रखें, क्या ट्रिक है भाई सर, ये तो बहुत आपने पढ़ा डाला। तो बच्चों one of the great teacher जिनसे मैंने सीखा है, बहुत ही जबरदस्त टीचर है मैथ्स के, और मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, याद रखेंगे इसको। जो भी मैं अभी यहाँ लिखूंगा वो आपको बाय हार्ट होना चाहिए, ठीक है। देखिए Sine जिसको मैं सासू से प्रेजेंट कर रहा हूं, सासू चोर, चोर ससुर, चोर चोर सास ससुर, that's it. और पूरा का पूरा फॉर्मूला 200% आपको याद हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ हिंदी की स्पेलिंग मिस्टेक हो तो नहीं बोलना भाई, बस ये चार लाइनें याद रखनी है, इसीलिए मैंने इसका नाम दिया है सासू चोर फॉर्मूला, सासू चोर फॉर्मूला। और बस इतनी सीक्वेंस याद रख के कहानी याद हो जाएगी। देखो ये सेम चीज यहाँ है, एक याद हुआ ये अपने आप याद हो जाएगा। याद रखना कैसे वो समझो, कैसे याद रखना है। तो चार लाइनें पहले याद कर लो, सासू चोर, चोर ससुर, चोर चोर, सास ससुर। खास बात क्या है, सासू चोर में यहाँ Sine Sine प्लस में, चोर ससुर में Sine Sine माइनस में, चोर चोर में कॉस कॉस प्लस में, सास ससुर में कॉस कॉस माइनस में, बस इसके पास माइनस है। ऐसे याद रखना, सेम यहाँ भी याद हो जाएगा। मान लो कल को कहीं पे आ गया Sine इंटू कॉस, तो आपको क्लिक होना चाहिए सर Sine इंटू कॉस सासू चोर, सासू चोर पहला वाला, पहले वाले में इधर Sine Sine प्लस में, देखो Sine Sine प्लस में, बीच में प्लस है, इस तरफ ए प्लस बी, इस तरफ ए माइनस बी। मान लो सर कॉस कॉस आ गया, कॉस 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 कॉस, तो चोर चोर थर्ड वाला कॉस कॉस माइनस में, ये देखो कॉस कॉस सॉरी प्लस में, not minus, last वाले में माइनस, कॉस कॉस प्लस में, यहाँ पे A plus B A minus B. तो बस इतना सा ही ये चार लाइनें याद करनी है बच्चों।
फिर से दोहराएंगे, चार लाइनें कौन सी? सासू चोर, चोर ससुर, चोर चोर, सास ससुर। चार लाइनें याद रखो, इन चार लाइनों के रिस्पेक्ट में हमको इनको ध्यान रखना है, that's it. देखिए जब तक क्वेश्चन नहीं करेंगे फिट नहीं होगा ब्रेन में, भले ही बहुत आसान तरीके से मैंने कोशिश की आपको बताने की, पर ये भी आपकी खोपड़ी में जाने के लिए भाई आपको इसकी बहुत भयंकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो इसकी भयंकर प्रैक्टिस करें, नंबर ऑफ सवाल लें। आपकी बुक में है, आ, सरकारी बुक में इलेवेंथ स्टैंडर्ड का अगर कोई बच्चा है स्टेट महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का, तो 3.4 में इसके काफ़ी सवाल हैं, और जेई में तो भाई भर भर के सवाल बने, तो वहाँ तो सवाल ही नहीं है। जेई और सीईटी में अच्छे सवाल पूछ रखे हैं इन पे, तो भाई याद तो 200% होना चाहिए बच्चों। कंपाउंड को ही ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे ये फॉर्मूले बनते हैं, ठीक है बच्चा लोग। चलिए आगे बढ़ता हूँ, कहानी आगे ले चलता हूँ, और I hope आपको याद हो गया होगा, 200% याद हो जाएगा और याद रहेगा लंबे समय तक। चलिए अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, कहानी को आगे लेके चलता हूं बच्चों। अब तो ये मैंने ऐड सब्ट्रैक्ट कर दिया, अब इसकी ना एक बहुत ही खास प्रॉपर्टी है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। आज ही मैं एक सवाल ले रहा था बच्चों सीईटी 2022 का, क्या लिख दिया ये मैंने लिखते लिखते, प्रॉपर्टी। तो भाई मैं जैसा कि आपको बता रहा था, एक सीईटी का क्वेश्चन बच्चों लिया था मैंने आज में, आज ही 2022 का था वो, और वो बिना इस प्रॉपर्टी के नहीं हो सकता, या होगा भी तो फिर बहुत it will take time. मैंने दो लाइन में मारा answer within 30 second, within 30 second आप भी मारेंगे, लेकिन अगर प्रॉपर्टी आती है तो, जैसे मैंने अभी ऐड और सब्ट्रैक्ट किया, मान लो मैं मल्टीप्लाई कर देता कभी, मैं बोलता नहीं बच्चों Sine ए प्लस बी और Sine ए माइनस बी को मल्टीप्लाई कर दो, तो बच्चों याद रखना ये बन जाता है sine square A minus sine square, that's it. क्या बन जाता है बच्चों? Sine square A minus sine square B. Same cos के लिए है, बहुत ही खास है, और इसी क्वेश्चन, इसी फॉर्मूले से, इस वाली प्रॉपर्टी से आज सवाल निपटा है बच्चों, that is cos A plus B into cos A minus B अगर कहीं दिया है तो I can directly write it as cos, that is cos square A minus sine square B. थोड़ा ध्यान देना, देखो Sine के टर्म में दोनों Sine है, लेकिन कॉस के टर्म में ऐसा नहीं है, कॉस के टर्म में एक कॉस और दूसरा Sine है। और यही क्वेश्चन था, क्वेश्चन वाज लाइक, मेरे को थोड़ा बहुत याद है बच्चों कि क्वेश्चन है, अगर मान लो cos square, cos square 48 minus cos square 12, sine square 12 की वैल्यू क्या होगी, ये क्वेश्चन था। अब ये क्वेश्चन इतना गजब था ना, इसकी दो प्रॉपर्टी, दो खास बातें याद होनी चाहिए आपको, पूरे बेसिक में पढ़ाऊंगा वो दोनों बातें। पहली मैंने पढ़ा दी ये प्रॉपर्टी, देखो cos square minus sine square बच्चों ये, ये याद होना चाहिए, और दूसरा कॉस 36 की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो कि मैं आगे पढ़ाने वाला हूं। जब मैं हाफ एंगल कंप्लीट करूंगा उसके बाद मैं 18, 36, 54, 72 चारों एंगल आपको निकालना सिखाऊंगा कि sine 18, cos 18, tan 18 कैसे निकालते हैं। 36 Sine 18 जेई में दो बार, जेई में एक बार और सीटी में दो बार पूछ रखा है कि Sine 18 की वैल्यू क्या है, that's it, यही क्वेश्चन है। तो भाई जिन्होंने हमसे पढ़ रखा है उन्होंने तो डायरेक्ट मार दिया होगा, यही आंसर है।
सीधे याद होगा उसको, उसको याद होगा sine eighteen root five minus one by four होता है, पर जिसने नहीं पढ़ा होगा ना उसके लिए समस्या है, निकाल पाना भी बहुत लेंदी प्रोसेस है, बट टाइम लगता है, इसलिए याद होना बेटर है, याद होने के लिए भी पढ़ा होना बेटर है। तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व अगर करना होता तो देखो खट से ये लगता, तो इट इज बच्चा लोग cos A plus B, A plus B यानी कि 48 प्लस 12, और ये cos A minus B यानी कि बच्चों 48 माइनस 12, और cos 48 प्लस 12 60 होता है, cos 60 हाफ होता है बच्चों, ये हो गया cos 36। अब यहाँ पे आप फंस गए क्योंकि आपको शायद cos 36 ना आता हो, आ, वो होता है बच्चों root five plus one by four, तो आपका आंसर हो जाता है root five plus one by eight, that's it, कहानी खत्म, आ गया आंसर। ये सीईटी 2022 का सवाल है बच्चों, पर ये तभी पॉसिबल है जब आपको ये प्रॉपर्टी याद है, और उसके बाद cos 36 भी आता है, cos 36 भी याद होना चाहिए कि root five plus one by four ही होता है, ठीक है। सो आसान क्वेश्चन था, क्वेश्चन में दम नहीं था बच्चों, लेकिन ये कि आपको याद होनी चाहिए, प्रॉपर्टीज याद रहनी। सो भाई अभी तक जो भी मैंने डिस्कस किया है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है बच्चों ये सारा कुछ, और कृपया करके इसको याद कर लें, और याद रहेगा, सासू चोर से याद रखेंगे तो ये आठों याद रहेंगे, और आपको क्लिक रहेगा कि हमने इंटू भी सीखा है, और इंटू में दो खास बातें सीखी। देखिए हर चीज ना रिवर्स में यूज होती है, प्रॉपर्टी ये है लेकिन यूज ऐसे भी हो जाता है, और 90% ऐसे ही होता है उल्टा। वो भी बोलते हैं शैतानी खोपड़ी लड़ाओ, जितना शैतानी सोच सको। अब शैतानी सोचने का मतलब कुछ खतरनाक नहीं कर देना, उल्टा सोचने की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। सो, बच्चों आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी एट स्लाइड्स अपनी हो चुकी हैं and basic still it's going on. तो ये तो कहानी हो गई बच्चों, कंपाउंड एंगल थी, लगभग थर्टी फाइव मिनट्स का हमारा वीडियो भी बन चुका है, आ, लेकिन आगे बढ़ेंगे, रुकेंगे नहीं, थोड़ा बड़ा बना देंगे इस वीडियो को, पर आ, कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इसमें कवर हो। तो बच्चों आगे बढ़ूँ तो मैं आपको बताता हूँ, नेक्स्ट हमको जो है multiple and sub multiple discuss करना है बच्चों, और फिर थ्री थीटा एंड उसकी प्रॉपर्टी पे भी हम आएंगे। तो फिलहाल पहले तो हमको multiple and sub multiple clear होना चाहिए बच्चों कि मल्टीपल एंगल क्या होते हैं। देखिए अभी भी कुछ नया नहीं आएगा, जो कुछ पढ़ा है आपने कंपाउंड पढ़ा है ना, बस कंपाउंड से ही सब कुछ बनते जाएगा, यानी कि कंपाउंड का ही खेल है, लेकिन आपको चीजें याद होनी चाहिए। याद रहेंगी तो हम सवाल अच्छे से कर पाएंगे, याद नहीं रहा तो सवाल नहीं हो पाएगा, फिर आप फंसने लगेंगे सवाल में। ट्रिगो के फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है याद रख पाना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों, मल्टीपल एंड सब मल्टीपल। तो पहले तो बच्चों multiple and sub multiple exactly क्या होते हैं ना ये समझते हैं। देखिए मल्टीपल का मतलब जैसे थीटा नहीं बोल के मैं बोलूं बच्चों two theta, three theta, four theta and so on. And sub multiple का बच्चों जैसे बात कर दी theta by two, theta by three, theta by four and कहानी आ गई।
तो ये होता है बच्चों मल्टीपल। मल्टीपल मतलब थीटा से डबल हो जाए, ट्रिपल हो जाए, फोर टाइम हो जाए, फाइव टाइम हो जाए, हाफ हो जाए, थर्ड वन थर्ड हो जाए, वन फोर्थ हो जाए। तो ऐसे केस में क्या होगा, देखो मेन स्टडी मैं आपको बताऊं इतने की है, इतने की मेन स्टडी, बट बाकी भी सोचने एक अप्रोच आपके ब्रेन में होना चाहिए कि सर बाकी चीजें कैसे सोची जाएंगी। फोर आ गया, कभी सिक्स आ गया, सिक्स जैसे क्वेश्चन है, जेई मेंस का सवाल है, जेई मेंस आई थिंक 2021 का क्वेश्चन है, जिसमें सिक्स थीटा आ गया, four theta, cos four theta, sixteen time sine two theta, cos four theta plus है बीच में, प्लस साइन सिक्स थीटा की वैल्यू मांग ली थी और बोल दिया था कि sine theta plus cos theta half है। अब वहां पे सब आना चाहिए, नहीं आता है मर जाएंगे, आता है दो मिनट, दो मिनट भी नहीं लगेगा, निपटा डालेंगे आप, ठीक है। चलिए सो कहानी स्टार्ट करता हूं बच्चों। सबसे पहले साइन टू थीटा से कहानी साइन से स्टार्ट होगी। साइन टू थीटा, मान लीजिए हमारे पास आ गया क्वेश्चन कि सही साइन टू थीटा की वैल्यू कैसे निकालें। देखो theta can be anything, angle तो कुछ भी हो सकता है ना, सिक्सटी डिग्री हो सकता है, थर्टी हो सकता है, फोर्टी फाइव हो सकता है। तो forty five into two ninety होता है, आपको पता है। तो आप सर मारेंगे खटाक, फोर्टी फाइव रख दो, forty five into ninety, sine ninety आता है। लेकिन मान लो, मान लो मैं थोड़ा थर्टी सेवन बोल दूँ, thirty seven into two, thirty seven ही नहीं आता है, इंटू टू कहाँ से आएगा? या बच्चों मैंने बोल दिया forty five and half, forty five and half की वैल्यू बताओ, यानी कि पाई बाय एट, कई सवालों में पाई बाय एट फंसता है, ट्वेंटी टू एंड हाफ जिसको बोलते हैं, forty five and half, twenty two and half, forty five by two या twenty two and half, pi by eight हो गया, उसी को बोलते हैं, सारी एक ही चीज़ है, डरना नहीं, कंफ्यूज नहीं होना। तो ऐसे सवालों को कैसे करेंगे, ठीक है, ये कैसे करेंगे वो बाद में, लेकिन क्या है फॉर्मूला वो जरूरी है। तो साइन टू थीटा का एग्जैक्ट फॉर्मूला होता क्या है बच्चों, तो देखो आपको पता है टू थीटा को what I can write, I can write it as theta plus theta, simple सा लॉजिक है sir, theta plus theta two theta होता है, ये सबको पता है, theta plus theta it is two theta. तो बच्चों ये साइन टू थीटा है, थीटा प्लस थीटा। अब मुझे पता है सर ये तो फॉर्मूला बन गया कंपाउंड का, A plus B sine A plus B, और साइन ए प्लस बी होता है बच्चों sine A cos B plus cos A sine B. और आप अगर ऑब्जर्व करो दोनों सेम चीज है, लिखा अलग है क्योंकि थीटा तो सेम है ना, तो sir sine cos sine cos ये भी है, तो दोनों ऐड हो गए, और ऐड होते ही फॉर्मूला बन गया साइन थीटा इंटू इंटू है इंटू कॉस थीटा। ये होता है बच्चों साइन टू थीटा, और यही बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। कहानी हमारी यहीं से स्टार्ट होती है मल्टीपल एंगल की। सर साइन टू थीटा कितना होता है, तो साइन टू थीटा होता है टू साइन इंटू कॉस। क्या होता है, टू साइन इंटू कॉस। अब देखो दिमाग ना, दिमाग के मतलब दरवाजे खोल दो। अगर आप यहां ऑब्जर्व करोगे ना बच्चों, अगर मैं ऑब्जर्व करूं यहाँ पे, ये मेरा टू थीटा है, और आप देखो यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे और यहाँ पे क्या आ रहा है एग्जैक्टली, तो इसका हाफ है, आधा, आधा किसका आधा, अच्छे से लिखो तो टू का आधा। देखो बच्चों टू का आधा ही है। अच्छा अगर मान लो कल को फ्यूचर में मैं आपको बोल दूं बच्चों साइन फोर थीटा चाहिए मेरे को, सोचना थोड़ा सा, तो Sine फोर थीटा क्या हो जाएगा, two sine two theta into cos theta. आप दिमाग लगाओ, टू थीटा, क्योंकि सर टू का आधा इधर आया तो भैया फोर का आधा इधर कर दो, तो ये फोर का आधा होना चाहिए। तो सर फोर का आधा कितना होगा, टू होगा, तो टू इधर भी टू इधर भी, that's it. मान लीजिए कल को मैं Sine सिक्स थीटा बोल देता बच्चों, Sine सिक्स थीटा कितना, तो आप तुरंत समझ जाते हैं सर ये हो जाएगा two sine three theta into cos three theta, दो सौ परसेंट यही होगा। अच्छा इतना तो छोड़ो, कल को सर मैं बोल देता Sine थीटा, अब देखो आई जिंदगी में आपके आफत, कल को मैं बोल देता बच्चों Sine थीटा, तो कुछ नहीं फर्क पड़ेगा, दिमाग लगाओ। टू थीटा था सर आधा हुआ, सर थीटा है उसका आधा कर दो, अब थीटा का आधा होगा क्या, थीटा बाय टू, आधा हो गया into cos theta by two. देखो बन गया सब मल्टीपल बच्चों, हाफ एंगल फार्मूला, यहीं पे आ गया पहला सब मल्टीपल कि सर Sine थीटा क्या होगा, two sine theta by two into cos theta by two, बना दिया फॉर्मूला। देखो Sine टू थीटा ये होता है और Sine थीटा ये हाफ एंगल हो गया, ये फुल एंगल है, कोई दिक्कत नहीं है। तो Sine टू थीटा होता है टू Sine इंटू कॉस और Sine थीटा होता है two sine theta by two into, दोनों में फर्क नहीं है, खाली फर्क है एंगल का। फोर भी याद हो जाएगा, सिक्स भी जरूरत नहीं है याद, खाली ये दो बक्से रखने। पर मान लो अगर कल को बच्चों मैं और घनिष्ठ सवाल पूछ लेता तो थीटा बाय टू, देखो इंटू में तो आधा हो रहा है, डिवाइड में तो और टू से मल्टीप्लाई करके बढ़ा दो, थीटा बाय चार हो जाएगा इंटू कॉस थीटा बाय चार। कल को इधर चार हो गया तो बच्चों इधर आठ हो जाएगा, इधर आठ हो गया तो इधर सोलह हो जाएगा, थ्री है तो इधर सिक्स हो जाएगा, इंटू टू कर देना है, यहाँ आधा कर देना है, यहाँ इंटू टू आएगा नहीं इतना, मैं ज्यादा आगे चला जा रहा हूँ। ये ये इंपॉर्टेंट बस ये दो बक्से हैं बच्चों, बाकी तो मैं खाली ज्ञान है आपको दे दे रहा हूँ। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, दोनों आपको बाय हार्ट चाहिए। Sine two theta and sine theta, two theta याद है, सब याद है, खत्म, आगे कुछ नहीं, बस sine two theta is two sine into cos, खत्म, बाकी सब फालतू है। ये हो गई बच्चों बात Sine की। अब आगे बढ़ते हैं भैया, ये हो गया फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट यहाँ पे। सेकंड की बात करें बच्चों तो बारी आती है कॉस टू थीटा की। और अगर कॉस टू थीटा मैं प्रूफ करने जाऊं तो सर वही कॉस थीटा प्लस थीटा, देखो मैं इसको क्या लिख दूंगा बच्चों, थीटा प्लस थीटा, तो ये हो जाएगा cos A cos B minus sine A sine B, compound angle याद रखना। और बच्चों ये बन गया मेरा cos square theta minus sine square theta, और ये हो गया मेरा कॉस टू थीटा का फॉर्मूला।
That's it. तो भाई मिल गया अपना कॉस टू थीटा जो कि होता है cos square minus sine square. अब सर अगर यहाँ फोर हुआ तो यहाँ टू होगा, यहाँ हाफ थीटा हुआ तो यहाँ हाफ होगा, वो पढ़ाने की जरूरत नहीं है, वो आप अच्छे बच्चे। अगर मैंने कल को बोल दिया नहीं बच्चों यहाँ पे थीटा है, मान लो कॉस थीटा, तो आप बोलेंगे सर फॉर्मूला हो जाएगा cos square theta by two minus sine square theta by two, that's it, बन गया हाफ एंगल। बहुत आसान है, बच्चा भी बना लेगा इसको, बस आधा आधा कर दो सर। अच्छा इस फॉर्मूले से मैं दो और फॉर्मूले बना सकता हूँ, क्योंकि मैं ना जब छोटा छोटा था आप, आप तब आपने पढ़ा था कि sir sine square plus cos square one होता है, पहली आइडेंटिटी, सबसे पहली आइडेंटिटी बच्चों। तो अगर कहीं पे कॉस स्क्वायर लिखा है तो I can write this that as one minus two sine square. दिमाग लगाना, अरे रे टू किधर से आ गया, दिमाग लगाना है लेकिन ज्यादा नहीं। Sine इधर भेजा तो बच्चों वन माइनस sine स्क्वायर होगा, तो जहां भी कॉस स्क्वायर है I can write one minus sine square, तो बच्चों मैं इसकी जगह लिख दूंगा वन माइनस sine स्क्वायर। तो जिस दिन मैंने इसकी जगह रखा one minus sine square, cos two theta is equal to one minus sine square, और बाजू में एक sine स्क्वायर बैठा है, तो मेरे पास ना एक फॉर्मूला और जनरेट हो गया बच्चों कि कॉस टू थीटा होता है मेरा one minus two sine square. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, पर ये फॉर्मूला यूज ऐसे नहीं होता है, आप ध्यान देना ये यूज होता कैसे है पहले तो। एक सेकेंड ना बच्चों, मेरे को एक कॉल है। हेलो, ठीक है कंटिन्यू करते हैं बच्चों, स्टार्ट हो गए। बेसिकली राउटर वाला आ गया था डिलीवरी देने, वो अमेज़न वाले, ठीक है चलिए कंटिन्यू करते हैं बच्चों। यहाँ पे तो अपन कहाँ पे थे? हाँ जी भाई मैं सेकंड प्रॉपर्टी पढ़ा रहा था। तो बच्चों कॉस टू थीटा की एक और प्रॉपर्टी मिल गई मेरे को, one minus two sine square, मैंने आइडेंटिटी यूज करके बना दी। लेकिन इसको भी ऐसे यूज नहीं करना, यूज करने का तरीका देखिए, इससे भी ना अपन कुछ नया बनाएंगे और उसको यूज करेंगे। मैक्सिमम टाइम ना बच्चों ये यूज होगा, आगे जो मैं लिखने जा रहा हूँ। देखिए अगर मैंने इसको यहाँ बेच के इधर शिफ्ट कर दिया कॉस टू थीटा, तो एक फॉर्मूला बन जाएगा बच्चों मेरे पास कि one minus cos two theta होता है मेरा टू sine स्क्वायर थीटा। ध्यान देना भाई, यूज ये होता है बच्चों मैक्सिमम टाइम कि sir one minus cos two theta होता है टू sine स्क्वायर। देखो ये इधर आया ये इधर गया, तो ये नेगेटिव से पॉजिटिव, ये पॉजिटिव से नेगेटिव, तो one minus cos two theta is two sine square. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही ना बच्चों देखो अब आपके दिमाग में आएगा सर आपने कॉस को क्यों रिप्लेस किया था, आप तो Sine को भी रिप्लेस कर सकते थे क्योंकि sine square can be written as one minus cos square. तो बच्चों जिस दिन आप sine स्क्वायर को रिप्लेस करोगे तो कॉस टू थीटा का एक फॉर्मूला और जनरेट होगा आपके सामने, that is two cos square minus one. ये एक और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बन गया, लेकिन इसको भी यूज ऐसे नहीं बच्चों, यूज करने का तरीका ये होता है कि वन को इधर भेजा तो we get one plus cos two theta as two cos square theta. ये इंपॉर्टेंट है बच्चों दोनों, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों बक्से, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट।
कि sir one minus cos two theta two sine square, one plus cos two theta two cos square. अच्छा इनको तो हाफ एंगल में भी यूज करने का काम आएगा कल को हमको बच्चों, ये हाफ एंगल में भी लगेंगे। हाफ एंगल मतलब बच्चों मैंने बोल दिया, देखो ये वन माइनस हाफ कर दिया तो ये हो गया cos theta is equal to two sine square theta by two. क्योंकि जिस दिन मैं आपको हाफ एंगल सिखाऊंगा, ट्वेंटी टू एंड हाफ निकालना सिखाऊंगा, यही फॉर्मूले से सिखाऊंगा कि sir one minus cos theta होता है two cos square theta by two and one plus cos two theta हो जाएगा मेरा one plus cos two theta is nothing but two cos square theta by two. ये दोनों भी भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, है सेम बच्चों, यहाँ पे टू है वहां पे हाफ है, इतना ही फर्क है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, फॉर्मूले सेम है, पर इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है दोनों, याद होने चाहिए दोनों, हाफ एंगल में काम आएंगे। अब बारी आती है बच्चों टेन की, ये तो हो गया sine कॉस, अब टेन पे आ जाते हैं कि सर टेन टू थीटा क्या होता है। तो बच्चों टेन टू थीटा को भी आप वही लिखोगे, tan theta plus theta, theta plus theta, जो कि हो जाएगा बच्चों tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, यही होता है टेन ए प्लस बी। और अल्टीमेटली ऊपर दोनों ऐड होके बन गया tan two tan theta upon one minus tan square theta, that is tan two theta. और मिल गया हमको टेन टू थीटा का formula, that is two tan upon one minus tan square. Half angle के लिए बच्चों यहाँ थीटा होगा, यहाँ थीटा बाय टू, अब फालतू की लिखने की जरूरत नहीं। सिमिलरली दो और खास बातें जुड़ती हैं यहाँ पे टेन के टर्म में, क्योंकि बच्चों कल को ना sine टू थीटा भी टेन के टर्म में यूज होता है, जो कि होता है two tan upon one plus tan square. And ऐसे ही कॉस टू थीटा भी मिलता है हमको टेन के टर्म में, जो कि हमको याद रखना होना चाहिए, कभी सवाल फंस सकता है। वो होता है बच्चों one minus tan square upon one plus tan square. और यहाँ होती है मल्टीपल की कहानी खत्म। ये भी इंपॉर्टेंट है बच्चों, इक्वली इंपॉर्टेंट, याद होने चाहिए इतने फॉर्मूले मल्टीपल एंड सब मल्टीपल के। ये सारे मल्टीपल एंड सब मल्टीपल है बच्चों, और याद होना ही चाहिए, कोई अल्टीमेट सोर्स नहीं है अपने पास याद रखने के अलावा, तो भाई याद ही रखना है और कोई रास्ता दूसरा नहीं है। ठीक है बच्चों, ऐसे ही देखो जैसे टू थीटा देखा, ऐसे थ्री थीटा भी देखेंगे हम। हाँ जी, सो जैसे बच्चों हमने टू थीटा देखा, सिमिलरली थ्री थीटा के भी फॉर्मूले ऐसे ही बनते हैं, और ये सब फॉर्मूले बहुत ज़्यादा यूज होते हैं बच्चों, बहुत ज़्यादा इनका काम लगेगा। तो जो थ्री थीटा होता है, ये तो टू थीटा की बात हो गई, जब हम थ्री थीटा की तरफ चलेंगे तो कहानी लगभग ऐसी ही है, प्रूफ करने के तरीके बच्चों ऐसे ही हैं जैसे मैंने इनको प्रूफ किया, प्रूफ करके दिखाया, सारी प्रॉपर्टीज आपको दिखाई, ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं। अच्छा देखो एक चीज़ और बच्चों, जैसे one plus cos two theta, one minus one minus cos and one plus cos सीखा, आपके दिमाग में एक डाउट और आएगा कि सर अगर कॉस को होता है तो क्या Sine को भी हम यूज कर सकते हैं क्या ऐसी? तो मैं आपको बता देता हूँ, प्रूफ प्रूफ पे ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, तो मैं बता दूंगा प्रूफ भी, लेकिन बहुत काम नहीं आता और इनका यूज़ भी बहुत नहीं होता है, पर ठीक है। One plus sine two theta अगर कभी आ जाए आपके जीवन में, या one minus sine two theta, तो मैं इनमें भी उंगली कर पाऊंगा। One plus sine two theta basically बच्चों होता है cos theta plus sine theta का whole square, and this turns out to be cos theta minus sine theta का होल स्क्वायर। अब सर आप बोलेंगे कैसे, तो मैं बता देता हूँ एक, जैसे one plus sine two theta है तो बच्चों मुझे पता है one can be written as sine square plus cos square, ये मैं बचपन से पढ़ रहा हूँ कि sine square plus cos square one होता है। देखो आप काम वाली बाई को भी सिखा दोगे ना कि sir sine square plus cos square one होता है, वो भी बोलेगी तो आपने चिल्लाया ना sine square plus cos square, वो भी वन, जैसे जोर से बोलो जय माता दी, वो वाला हाल है। लेकिन वन की जगह पे कहाँ पे sine square plus cos square use करना है ना, उसके लिए ब्रेन चाहिए। तो ये रहा वन की जगह sine square plus cos square, और Sine टू थीटा मैंने आपको सिखाया बच्चों टू Sine इंटू कॉस होता है, और आप अगर ऑब्जर्व करोगे तो ये फॉर्मूला बन गया ए प्लस बी का whole square, that is a square plus b square plus two a b, जहां पे ए क्या है मेरा Sine थीटा और बी क्या है बच्चों कॉस थीटा का होल स्क्वायर। तो one plus sine two theta can be written as this. मैंने कॉस पहले लिखा, Sine कोई फर्क नहीं पड़ता, माइनस में मेरे को जरूरत ऐसे ही पड़ती है, इसलिए मैंने फॉर्मूला ऐसे दिए, cos minus sine, cos plus sine. आप Sine प्लस कॉस लिखो, कोई दर्द नहीं है मेरे को, कोई दिक्कत नहीं। तो ये दो भी है, मैं दे दे रहा हूं, कभी काम पड़े तो बोलना नहीं सर आपने पढ़ाया नहीं, बेसिक्स में सब होना चाहिए आपका, ठीक है। चलिए अब बच्चों ना अपन थ्री थीटा की तरफ बढ़ते हैं, that is sine three theta, यानी कि मल्टीपल में हम थ्री थीटा देख लेते हैं बेसिकली थ्री थीटा। तो बच्चों तीन फॉर्मूले हैं, Sine थ्री थीटा, कॉस कहाँ चला गया, cos three theta and tan three theta. अब मैं ना आपको याद कराऊंगा, प्रूफ नहीं दे रहा हूं यहाँ पे, प्रूफ आप खुद सोचें, आसान है, जैसे मैंने टू थीटा का किया वैसे करना आ जाएगा, नहीं तो मैं नेक्स्ट वीडियो में पहले वही अपलोड करके डालूंगा, यहाँ तो मुझे रोकना है इसीलिए मैं जो है खाली फॉर्मूले आपको देके इस वीडियो के साथ छोड़ के जाऊंगा। यहाँ पे मैं सीधा याद करने का ट्रिक सिखा देता हूँ, रट लेना। Sine थ्री थीटा होता है बच्चों थर्टी फोर, ले थ्री गायब हो गया। कॉस थ्री थीटा होता है फोर्टी थ्री और टेन थ्री थीटा होता है थर्टी वन अपॉन थर्टीन। अब आप बोलेंगे सर ये क्या है, ये कैसे नंबर है? देखो बहुत आसान है, thirty four, forty three and thirteen. Thirty four बीच में माइनस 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 माइनस। अब क्या सर, तो Sine में दोनों में Sine लिख दो, ये सर लिख दिया Sine थीटा, कॉस में दोनों में कॉस लिख दो, टेन में इधर टेन, इधर टेन और इधर टेन, वन, ये वाला वन हमेशा अकेले होता है। देखो टेन का कोई फॉर्मूला जीवन में देखोगे ये वन हमेशा रहता है, सब में रहेगा, तो ये वन को कुछ नहीं। अब सर Sine और कॉस की बात करूं, आपने 34 43 लिखा, देखो नंबरिंग है, स्टार्ट 34 से होता है, बाद में 43 याद रखना है, 34 43। Sine है दोनों Sine, जहां पे 4 है वहां पे 3 आएगा खोपड़ी पे, कॉस में दोनों कॉस, जहां पे 4 है वहां पे 3 आएगा खोपड़ी पे। टेन में यहाँ सिंगल, यहाँ क्यूब और यहाँ स्क्वायर, ये याद रखना पड़ेगा थोड़ा सा कि यहाँ वन थ्री और पावर में बन गए फॉर्मूले, खत्म, बस याद कर लेना है, दैट्स इट। बहुत ज़्यादा यूज आता है इन दोनों का, इसका यूज तो नहीं आता है, बहुत रेयर मैंने कहीं देखा होगा यूज, तो बहुत ज़्यादा इस पे इस पे फोकस करने की जरूरत नहीं है टेन थ्री थीटा पे, लेकिन sine three theta and cos three theta तो बहुत यूज होता है भाई, भर भर के यूज होता है। थीटा है बच्चों, हाँ जीरो थर्टी फोर एंड फोर्टी थ्री, बस दो नंबर याद रखो, कहानी खत्म, बीच में माइनस आता है, Sine में दोनों Sine, कॉस में दोनों कॉस, फोर की पावर में थ्री, खत्म, दैट्स इट। इतना याद रखना है बच्चों। यहीं पे मैं जो है स्टॉप करूँगा लेक्चर को, और और क्या भाई, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें और खुश रहें, हेल्दी रहें, अच्छा खाएं और बहुत सारी पढ़ाई करें। एंड मिलेंगे अगले वीडियो में। Bye bye.